हवाई यात्रा को आसान बनाने के लिए सरकार पर्यासरत है और गगल एरपोर्ट के बिस्तार की चर्चा भी शहर में खूब है और लोग इससे जहां खुश है तो बहीं कुछ लोग इससे नारास भी है क्योंकि लोग नहीं चाहते कि इसका बिस्तार हो ऐसे में बड़ी फ्लाइट को यहां कैसे उतारा जाए ये तो अब समय ही बताएगा हवाई यात्रा को आसान बनाने के लिए सरकार पर्यासरत है और गगल एरपोर्ट के बिस्तार का चर्चा भी शहर में खूब है और लोग इससे जहां खुश है तो वहीं कुछ लोग इससे नाराज भी है क्योंकि लोग नहीं चाहते कि इसका बिस्तार ऐसे में बड़ी फ्लाइट को यहां कैसे उतारा जाए ये तो अब समय ही बताएगा लेकिन बिस्तार नहो इसके लियू ए आस गगल के लोग मुक्या मंत्री ने उनकी बात पर आशवाशन दिया है लोगों का कहना है कि अगर इस एरपोर्ट का बिस्तार होता है तो उनकी जमीन चले जाएगी और उनके पास रहने को कुछ नहीं बचेगा लेकिन लोगों ने जैराम को बताया है कि पहले उनको जमीन दी जाए और समेरे ते उ एरपोर्ट जो विस्तार कर रहे है इसको रोका जाए यह जो विस्तार जो नबे में इनोंने किया है सही मौजा लोगों को नहीं मिला है उसके बाद 2004 में इन्होंने फिर एरपोर्ट का विस्तार किया उसके बाद बोला भी विस्तार नहीं होगा लेकिन अभी 2020 में फिर यह बिस्तार करने के चक्र में हैं जिससे की हमारी जो जनता बहुत ही आहत है हमारे मान्य मुख्य मंत्री मोदे से यही निवेदर है कि इसके बिस्तार को रोका जाए तो अश्वाशन दे रहे हैं देखा जाएगा तो ले हमारे अश्वाशन नहीं है हमारा कि इस एरपोर्ट के का मुख्या मंतरी जेराम ठाकुर किसी भी काम को रसम का नाम नहीं देना चाते धर्मशाला में सीद कालिन परबास की प्रथा नहीं मानना और मेरा जब भी मन करेगा मैं कांगडा आउंगा और फिलहाल अगले तीन चार दिन में कांगडा में ही रहने वाला हूँ दरसल सीद कालिन शतन में सरकार धर्मशाला में बैठती है और यहीं से सारे लोल हिमाच्र को कबर किया जाता है चाहे चमबा जिला हो हमिपुट जिला हो या फिर उनना जिला ही क्यो नहीं पहले कोई भी हो इस प्रथा को नहीं तोड़ा गया है लेकिन पहली बार इस प्रथा को तोड़ा गया है बार-बार मुख्यमंती के परवास कारक्यम को रत किया जा रहा है हमारा कुलू का है यहां कनेक्टिविटी बहुत बड़ा इशू है हिमाचल के लिए मैं कह सकता हूं अगर हमारी बाई रोड कनेक्टिविटी और बाई एर कनेक्टिविटी इंप्रूब हो जाती है बहुत अच्छी हो जाती है हमको हिमाचल परदेश में टूरिजम में इतना स्कूप है इतना स्कूप है वही हमारे हिमाचल प्रदेश के विकास के लिए एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा जरीया बनेगा ऐसे में ऐसे में हमने जुरूर कहा है कि उसके लिए मदद करें और कोशिश कर रहे हैं अब बहुत जल्दी बहुत जल्दी हम दे रहे हैं इस बार इस बार इस बार देख लें तो